हेलो फ्रेंड्स, क्या आप bumpy skin से परेशान हैं या आपकी स्किन रफ़ है या आप अनइवन स्किन टोन से परेशान हैं? तो ये क्लिनजिंग आपके लिए है। अगर आपको किसी क्रीम का साइड इफ़ेक्ट भी हुआ है और उससे आपकी स्किन पर बम्प्स हो गए हैं, तब भी आपके लिए क्लिनजिंग एक जादुई इफ़ेक्ट देगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टेप फर्स्ट, आपको मलाई लेनी है वन स्पून। आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, शीशे में ऑयल, कोकोनट ऑयल आप ले सकते हैं और फाइव मिनट आपको अपने फेस की मसाज करनी होगी। सेकंड स्टेप में आप स्टीम लेंगे टू थ्री मिनट्स अपने फेस पर। थर्ड स्टेप में आपको एक स्क्रब तैयार करना है जिसमें वन स्पून मलाई, वन स्पून दही और हाफ स्पून चोकर होगा। इन तीनों को मिक्स करिए और अपने फेस पर अप्लाई कीजिएगा। जैसे ही आप स्टीम लेते हैं उसके तुरंत बाद आपको ये फेस स्क्रब अपने फेस पर अप्लाई करना है और हल्के हल्के हैंड से अपने फेस पर मसाज करनी है। बहुत ही हल्के हाथों से करनी है। जहाँ जहाँ आपको बम्प्स है हल्के हाथों से वहाँ वहाँ मसाज कीजिए। फाइव मिनट मसाज करने के बाद फाइव मिनट लेटर आपको कॉटन के टॉवल को डिप करके गुनगुने पानी में अपने फेस को क्लीन करना है और फिर किसी अच्छे फेस वॉश से धोना है जो आपको सूट आता है। इसके बाद आप मॉइस्चराइज़र अप्लाई करें जो फ्रेगरेंस फ्री हो तो बहुत अच्छा है। उस मॉइस्चराइज़र से आप अच्छे से अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करिए एंड डन। आपको ये क्लींजिंग नाइट में करनी है। सबसे बड़ी बात है ये क्लींजिंग आपको बहुत ही हल्के हाथों से करनी है। इस क्लींजिंग में जो मसाज होगी वो हल्के हाथों से होगी, नहीं तो आपको साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है। अगर आप इस तरह से स्टेप बाय स्टेप इस क्लींजिंग को फॉलो करते हैं तो आपकी स्किन पर एक अलग ही ग्लो आएगा। आपकी स्किन पर अगर बम्प्स हैं तो आपको हर थर्ड डे, फोर्थ डे इस क्लींजिंग को करना है और नॉर्मली आप मंथ में टू टाइम्स इस क्लींजिंग को कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सेंसिटिव स्किन वालों के लिए बेस्ट है। ऑल स्किन टाइप क्लींजिंग है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक करें।